ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जेशी कृष्ण हमारे यूटुब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धरमेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल ये राशी फले 3 मार्च 2022 गुरुवार का दिन है फालगुन महा के शुकलपक्ष की परतिपदाती थी है पूर्वा भादरपत नामक नक्षत रहेगा तथा कुम्ब राशी में चंद्रमा बिद्धिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो दक्षिन दिसा में रहेंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुक्सान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो जीरा खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दोपहर एक बच के तीस मिनिट से आरंब हो करके तीन बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुविया मैंगली करिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला की राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिया हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरिदेव जो की कुम्ब राशी में वहीं चंद्रमा की दिया हम बात करें तो वो भी कुम्ब राशी में मंगल ग्रह मकर राशी में बुद्ध ग्रह मकर राशी में देवगुरु ब्रहसपती जोकी कुम्ब राशी में, शुक्र ग्रह मकर राशी में, शनिदेव मकर राशी में, राहु व्रशब तथा केतु व्रश्चिक राशी में विराजित रहेंगे। इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मितुल सिंग, तुला एवं धनू, ये पांच राशियां सबसे अधिक भागिशाली रेने वाली है। इस समय उचित ग्रहस्तिती आपका सकारात्मक रवया, आपके लिए महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा। समय का भरपूर सद्प्योग करे। रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होंगे। भविश्य अधिक महत्वपूर्ण योजना बनेगी, धनलाव होगा, नया काम आपका शुरू हो सकता है। और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में जा करके, यदि आप चावल का डान करेंगे, आपका देन शुफलदाई सावित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भाग अधिक शित्र में प्राप्त होंगे, नय वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी, यदि आपने उधार पैसा दिया है, तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा, विध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउश मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए, इससे आपके महत्तुपूर्ण काम अटक सकते हैं, रुप सकते हैं, और उपाई के रूप में यदि आप चने की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे, तो दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा, अब हम बात करते हैं मितुन राशी की, आज आप रोज मर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे, इससे आप कि मानसिक वा शारिरिक ठकाबट दूर हो जाएगी, तथा एक नई उर्जा का प्रभाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे, आर्थिक व्यवस्ता में सुधार होगा, दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा, और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उप्योग क तथा उच्पद आसीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी, लंबी चर्चा होगी, और जो चर्चा होगी आगे चलकर के आपको ही फाइदा देगी, और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे, कोई महत्वपूर्ण शुरुवात हो सकती है, तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं, उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई जाबित होगा, आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, घर के संबंदिक कोई कार्य योजना आपकी तयार होगी, नया घर आप खरीद सकते हैं, या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्श करेंगे, धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी, परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका वितीत होगा, आर्थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना अवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन होगा, पातपूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी, आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी, लोग आपकी प्रसंसा करेंगे, आपको मान तथा सम्मान भी प्राप्त होगा, और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपक सुने, जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूच तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी, घर में कोई मांगली कारिक्रम संपन होने की योजिना बनेगी, तथा रिस्तेदारों की आबाद रही बनी रहेगी, और उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड और तिल का डान करेंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा, अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासे की, धार्मी कारियों में आपका विशेश रुझान रहे तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे, आपका रुद्बा बने रहेगा, और लक्ष के प्रती आप एकागर चित रहेंगे, सफलता आपको वश्ची ही प्राप्त होगी, नया वाहन, नई वस्तु खरिदने के विशे में आप विचार वेमर्श कर सकते हैं, उपाई क रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल, गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे, तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंग छे होगा, भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा, अब हम बात क परोक्त की कोई योजिना चल रही है, तो उसमें गंभीरता पुर्वक विचार करें, इस समय परिसितियां आपके पक्ष में हैं, किसी भी प्रकार का कोई यारी कागजी कारवाही आप करते हैं, तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए, उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, आज किसी जर्वत्मन मित्र की सहायता आपको करनी उपाय के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं कुम्वराशी की, इस समय ग्रह पूर मनोबल वो आत्म इश्वास पेदा करेंगे, सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लोग आपको पसंद करेंगे, आपको नोकरी में नयाप काम नई जम्मेदारी मिलने का योग है, पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है, आपको स्वभाव में स शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे, इससे आपको प्राप्त होगी, पारिवारिक माहुल सकारात्मक रहेगा, ससुराल पक्षि से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है, उपाय के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, तो मित्रो या बाराराशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं, हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजे आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद